Hey guys, welcome back to my channel PentestHint। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं android एप्लीकेशन पेन टेस्टिंग की एक चेकलिस्ट जिसमें सारी वल्नरेबिलिटीज हमारी कवर होती है। अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करते हो सो आप अपने आप भी एक मेक श्योर कर लेते हो कि अब आपके पास कोई भी वल्नरेबिलिटी नहीं छूटी है ड्यूरिंग द android pentesting. या फिर ये उस चीज़ में भी बेनिफिट हो सकता है कि अगर आपको हैंड ओवर करना है penetration testing का काम, लाइक अगर आप मिड में छोड़ देते हैं, लेट से आपने स्टैटिक एनालिसिस किया और डायनेमिक एनालिसिस में आपने कुछ फाइंडिंग्स की, अगर आप उसको हैंड ओवर करना चाहते हो, नॉलेज ट्रांसफर करना चाहते हो अपने टीममेट के साथ पे, तो भी ये चेकलिस्ट आपके लिए यूजफुल हो सकती है। क्योंकि ये चेकलिस्ट जैसे पास फेल वगैरह आप यहाँ पे सिर्फ मेंशन कर देते हैं और मेंशन करने के बाद पे सिंपली आपको पता होता है कि आपने ये चीज़ें चेक कर ली है और अब आपको ये चीज़ चेक नहीं करनी है, ये पास है या फेल है, तो उनके बेसिस पे जो अगला पेन टेस्टर आएगा या फिर अगर क्लाइंट की कोई रिक्वायरमेंट होती है कि आपने चेक किया ही नहीं किया, सो आपके पास एक प्रॉपर चेकलिस्ट है जो आप फॉलो करते हैं ड्यूरिंग द पेन टेस्टिंग, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। सो लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको एक एक जो चेकलिस्ट है वो आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या चीज़ें चेक करनी होती हैं, और चेक करने के साथ-साथ में आप इसको पास फेल कर सकते हो ताकि ड्यूरिंग द पेन टेस्टिंग आपको एक एक स्टेप पता रहे कि हाँ मैंने ये सारी चीज़ें चेक की है। सो स्टार्ट करते हैं हम एसएसएल पिनिंग से, जहाँ पे हम चेक करते हैं कि लाइक वेरीफाई एसएसएल पिनिंग या टेस्ट फॉर बाईपास पॉसिबिलिटीज या check if like code manipulation है या नहीं है। So first of all SSL pinning है क्या? सो एसएसएल पिनिंग एक टेक्निक है जिसमें ऐप के अंदर सर्वर के स्पेसिफिक सर्टिफिकेट को पिन कर दिया जाता है। सो दिस वे ऐप सिर्फ उसी सर्वर को कनेक्ट होगी जो ट्रस्टेड सर्टिफिकेट को होस्ट करता है। सो, इसका फायदा यह है कि अगर अटैकर मिडिल मैन अटैक करता है तो ऐप उस कनेक्शंस को रिजेक्ट कर देगी। सो, टेस्टिंग में हम ये बेसिकली इंश्योर कर रहे होते हैं कि एसएसएल पिनिंग प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड हुआ है या नहीं। सो, इनके बेसिस पे हम यहाँ पे पास फेल की यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। देन सेकंड आ जाता है हमारे पास रूट डिटेक्शन, जहाँ पे भी हमारे पास तीन अलग-अलग चेकलिस्ट है। सो रूटिंग एक प्रोसेस है जिसमें यूजर डिवाइस की ओरिजिनल सिक्योरिटी को बाईपास करके सिस्टम लेवल एक्सेस ले सकता है। सो रूटेड डिवाइस अटैकर को ऑपरेटिंग सिस्टम लेवल की परमिशंस दे सकता है, जिससे सेंसिटिव डेटा का एक्सेस या ऐप का जो मैनिपुलेशन है वो पॉसिबल है। सो penetration testing में रूट डिटेक्शन के टेस्ट को इंश्योर करता है कि आप कॉम्प्रोमाइज डिवाइस पे एक्सेस देने से मना कर रहे हो या नहीं। So during the pen testing ये आपके लिए लाइक एक one of the important point है जहाँ पे आप रूट डिटेक्शंस भी चेक कर रहे होते हो। देन है आपका एमुलेटर डिटेक्शन।
सो एमुलेटर एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, जैसे कि एक्चुअल डिवाइस को सिमुलेशंस होता है। हम लोग ड्यूरिंग द पेन टेस्टिंग बहुत सारी चीज़ें यूज़ में लेते हैं, आप android स्टूडियो यूज़ में लेते हैं, ऐसे मल्टीपल आपके एमुलेटर्स आते हैं। सो अटैकर एमुलेटर्स को यूज़ करके आप सोर्स कोड और लॉजिक एनालिसिस कर सकते हैं without any detection. So emulator detection ensure करता है कि आप ये रिकॉग्नाइज कर पाए कि वो एक्चुअल लाइक फिजिकल डिवाइस पे है या फिर एमुलेटर पे, ताकि वल्नरेबिलिटीज को एक्सप्लॉइट नहीं किया जा सके। आपने बहुत सारी बैंकिंग एप्लीकेशंस देखी होगी या फिर जो पेमेंट से रिगार्डिंग है, आप उन एप्लीकेशंस को अगर आप एमुलेटर पे रन करते हो सो वहाँ पे वो डिटेक्ट कर लेता है कि आप इसे एमुलेटर पे नहीं चला सकते। देन है आपका sensitive data in ADB logcats. So हम सबको पता है एडीबी के बारे में, which is Android debug bridge. So ADB के जो लॉगकेट से जो रियल टाइम लॉग एक्सट्रैक्ट करता है, सो ऐप के रन टाइम इंफॉर्मेशन को बेसिकली कैप्चर कर लिया जाता है। सो, अगर सेंसिटिव डेटा जैसे कि यूजर क्रेडेंशियल्स या कोई टोकन हो गया, सो लॉगकेट लॉग्स में स्टोर्ड है, तो अटैकर डिवाइस से कनेक्टेड लैपटॉप या पीसी के थ्रू डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकता है। सो, टेस्टिंग में हम चेक करते हैं कि लॉगकेट में सेंसिटिव डेटा एक्सपोजर तो नहीं हो रहा है। सो बेसिकली हम यहाँ पे चेक करेंगे कि लाइक प्रॉपर लॉकेट हो गए आपके बाईपास फ्रीडा और ऑब्जेक्शंस के through verify the unencrypted datas. Then number five which is sensitive data stored in local storage. So local storage में सेंसिटिव डेटा को एन्क्रिप्शन के बिना स्टोर करना रिस्की है। सो, अगर अटैकर्स लाइक डिवाइस को फिजिकली एक्सेस करता है या फिर रूटेड डिवाइस हो तो वो लोकल फाइल्स को इजीली एक्सेस कर सकता है। सो penetration testing में ये चेक किया जाता है कि sensitive data like password, session tokens या जो भी आपके लाइक इंपॉर्टेंट फाइल है वो प्रॉपरली इंक्रिप्टेड है या फिर नहीं है। देन है आपके sensitive data in application memory. So app के रन टाइम मेमोरी में सेंसिटिव डेटा लाइक जो एक्सेस करते हैं टोकन वो टेम्परेरी रिसाइड कर सकते हैं। सो, अगर ये डेटा क्लियर नहीं होते तो सिक्योरली हैंडल लाइक नहीं हो रहा है तो मैलिशियस एप्लीकेशंस मेमोरी डंप से डेटा को रिट्रीव कर सकती है। सो, टेस्टिंग के दौरान ये देखा जाता है कि आप मेमोरी में सेंसिटिव डेटा क्लियर स्टेट में अवेलेबल तो नहीं है। लाइक like आपने कुछ एप्लीकेशन को यूज में लिया, वहाँ पे सेंसिटिव डेटा एप्लीकेशन मेमोरी में सेव हुई। अब आप जब डंप करते हैं मेमोरी का डेटा, सो वहाँ पे आपके कुछ क्रेडेंशियल्स या फिर कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स है वो वहाँ पे सेव हो रही है कि नहीं हो रही। देन है हमारे पास weak signer certificate. So Android application digital sign certificate से साइन की जाती है जो ऐप के इंटीग्रेट को वैलिडेट करती है।
सो वीक सर्टिफिकेट जैसे आपके शावन हो गया जो अब वीक माना जाता है बेसिकली। सो एप्लीकेशन के साइन इन में यूज होता है और जो अटैकर में जो एम आई टी एम अटैक होता है, man in the middle attack, या एप्लीकेशन टेम्परिंग के थ्रू एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। सो टेस्टिंग में इंश्योर करते हैं कि आपको स्ट्रॉन्ग सर्टिफिकेट साइन किया जाए। तो जैसे हम स्टैटिक एनालिसिस करते हैं, uh, with the help of mob S F, तो वहाँ पे आपको फर्स्ट ऑफ ऑल सर्टिफिकेट की डिटेल्स ही आपको वहाँ पे शो करता है। सो वहाँ पे आप वेरीफाई कर सकते हैं कि सर्टिफिकेट वीक है या नहीं। देन हो गया हमारे पास vulnerable Android activities. So Android activities application के जो यूजर इंटरफेस है उनमें डिफरेंट स्क्रीन, uh, डिफाइन होती है। सो, अगर ये एक्टिविटीज़ को एक्सेस को, uh, लाइक रेस्ट्रिक्ट नहीं किया गया होता तो मैलिशियस एप्लीकेशन एक्टिविटीज़ के कॉल करके सेंसिटिव डेटा को एक्सट्रैक्ट कर लेती है। सो, टेस्टिंग में चेक करना होता है कि जो क्रिटिकल एक्टिविटीज़ है उनका एक्सेस रेस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं या नहीं है। देन है हमारा web view vulnerabilities. So web view vulnerabilities एक लाइक वेब व्यू बेसिकली एक फीचर है जो android एप्लीकेशंस में वेब कंटेंट को लोड करके आपको शो कर दिया जाता है आपके android स्क्रीन पे। सो, अगर वेब व्यू वल्नरेबल या फिर जो वल्नरेबिलिटी जैसे कि जो हम वेब एप्लीकेशन पेन टेस्टिंग के टाइम पे करते हैं लाइक एक्सेसेस या कोई भी अदर वल्नरेबिलिटी, सो उनको टारगेट, uh, कर सकते हैं। So attacker malicious code inject कर पाता है, सो यूजर का डेटा, uh, चोरी होने का या फिर मैनिपुलेशन का डर होता है। सो टेस्टिंग में इंश्योर करते हैं कि वेब व्यू प्रॉपरली कॉन्फ़िगर्ड है और अनट्रस्टेड यूआरएल लोड तो नहीं हो रहे। सो अगर स्पेसिफिक यूआरएल ही लोड हो रहे हैं आपके ड्यूरिंग द कैप्चर और ड्यूरिंग द डायनेमिक एनालिसिस तो वेल एंड गुड है। अगर आप किसी थर्ड पार्टी यूआरएल को कैप्चर कर लेते हैं तो यहाँ पे वो इश्यू हो सकता है इन वेब व्यू सेक्शन। देन है हमारे पास intent filters. So intent filters application के कंपोनेंट्स के बीच में, अ, कम्युनिकेशंस को मैनेज करते हैं। सो, अगर इनसिक्योर, अ, जो आपका कॉन्फ़िगर्ड है तो वो मैलिशियस इंटेंट्स को भी एक्सेप्ट कर सकता है। सो, टेस्टिंग में बेसिकली हम लोग ये इंश्योर कर रहे होते हैं कि इंटेंट फिल्टर्स रेस्ट्रिक्शंस में जो सिर्फ ऑथोराइज सोर्स है उन्हीं इंटेंट्स, अ, जो डेटा है उन्हीं को रिसीव करें। देन है हमारे पास broadcast receiver. So broadcast receiver system, uh, like wide event को रिस्पॉन्ड करने के लिए यूज पे होता है। सो इनसिक्योर कॉन्फ़िगरेशन की वजह से अटैकर सेंसिटिव एक्शंस को ट्रिगर कर सकता है या फिर कॉन्फिडेंशियल डेटा को एक्सट्रैक्ट कर सकता है। सो penetration testing में बेसिकली हम ये इंश्योर कर रहे होते हैं कि जो ब्रॉडकास्ट रिसीवर है वो प्रॉपरली सिक्योर्ड है और अनइंटेंशनली ब्रॉडकास्ट से रिजेक्ट करता है या फिर नहीं। So this is the broadcast receiver. Then है हमारे पास, अ, Next checklist which is content providers. So content providers एक स्टैंडर्ड्स वे होता है जहाँ पे डेटा को शेयर करने का, जैसे कि कॉन्टैक्ट्स या फिर मीडिया फाइल्स। सो वहाँ पे आप यहाँ पे लाइक कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। सो अगर ये वनरेबल है या फिर मिसकॉन्फिगर्ड है, सो अटैकर अनऑथोराइज्ड एक्सेस इसको कर सकता है या फिर इंजेक्शन अटैक भी परफॉर्म यहाँ पे कर सकता है। सो टेस्टिंग में देखा जाता है कि कंटेंट प्रोवाइड की परमिशंस क्या है, वो वेल कॉन्फ़िगर्ड है या नहीं है, और अनऑथोराइज्ड एप्लीकेशन के एक्सेस को ब्लॉक कर सकता है या फिर नहीं। Then number 13, it's source code obfuscation. So code obfuscation का मतलब हो गया कि कोड को कॉम्प्लेक्स और अनरीडेबल बनाना ताकि रिवर्स इंजीनियरिंग और ज्यादा मुश्किल हो जाए। सो, अगर ऑफस्केशन यूज नहीं की गई है तो अटैकर एप्लीकेशन के सोर्स कोड को एनालिसिस करके वर्नरेबिलिटीज फाइंड इजीली कर सकता है। सो, टेस्टिंग में देखा जाता है कि एप्लीकेशन प्रॉपरली ऑफस्केटेड है या नहीं है। सो बेसिकली डेवलपर यहाँ पे प्रोगार्ड इंस्टॉल करते हैं, प्रोगार्ड सेटअप करते हैं, जहाँ पे कुछ एक रूल आते हैं। सो, जब भी आप उसे एक्सट्रैक्ट करते हो सो आप एक्चुअल पाथ नहीं बता पाते कि किस फंक्शन की क्या पाथ है, like A slash B slash C slash D करके आपको यहाँ पे शो करेगा। Then number 14, it's sensitive information या फिर auth keys hard coded. So hard coded credentials या फिर एपीआई कोड में डायरेक्टली एम्बेड करना एक मेजर सिक्योरिटी रिस्क है। सो, अगर अटैकर एप्लीकेशन के सोर्स कोड को रिवर्स इंजीनियर करता है तो इंफॉर्मेशन एक्सेस करके वो बैक एंड सर्विस को मैनिपुलेट कर सकता है। सो, टेस्टिंग में ये बेसिकली इंश्योर किया जाता है कि सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कोड के अंदर एक लाइक हार्ड कोडेड है या नहीं है, ताकि आप डायरेक्ट उसे एक्सेस कर पा रहे हो। Then number 15, it's insecure coding practices. So secure code practices को इम्प्लीमेंटेशन एप्लीकेशन के कोड को सिक्योर बनाता है। सो, अगर वीक एल्गोरिथम या फिर इनसिक्योर फंक्शंस जैसे कि insecure random number generate use किया हुआ है, सो अटैकर वल्नरेबिलिटीज को एक्सप्लॉइट कर सकता है। जैसे हम लोग स्टैटिक एनालिसिस में मॉब एसएफ देखते हैं तो वहां पे आपके एक वल्नरेबिलिटी आती है कि रैंडम नंबर जनरेट फंक्शन के बारे में, सो आप उसको भी एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। सो टेस्टिंग में बेसिकली कोडिंग जो कोडिंग प्रैक्टिस है उसको एनालिसिस किया जाता है कि एप्लीकेशन सिक्योर है या नहीं। Then number 16, it's for insecure deep links. So deep links एक स्पेसिफिक पेज पे डायरेक्टली नेविगेट करने के लिए होती है एप्लीकेशन में। सो, अगर इनसिक्योरली कॉन्फ़िगर्ड है तो मैलिशियस एक्टर डीप लिंक्स को मैनिपुलेट करके रेस्ट्रिक्ट सेक्शन का एक्सेस ले सकते हैं। सो, टेस्टिंग में ये देखा जाता है कि deep link access control proper है या फिर नहीं। Then number 17, it's like, uh, that missing integrity checks. So integrity checks application के डेटा और कोड की वैलिडिटी को वेरीफाई करते हैं। सो, अगर ये चेक्स मिसिंग है तो अटैकर एप्लीकेशन को टेम्पर या फिर अल्टर कर सकते हैं। सो penetration testing में इंश्योर करते हैं कि कोड टेम्परिंग डिटेक्ट हो सके और एप्लीकेशन कॉम्प्रोमाइज कोड को रिफ्यूज कर दे।
Then number 18 it's insecure Android permissions. So Android permissions एक एप्लीकेशन के फंक्शनलिटी और जो डेटा को एक्सेस करता है उसको रेस्ट्रिक्ट कर देता है। सो, अगर अननेसेसरी परमिशन कॉन्फ़िगर है तो वो डेटा एक्सपोजर का रिस्क बढ़ाते हैं। सो, टेस्टिंग में इंश्योर करते हैं कि आप सिर्फ रिक्वायर्ड परमिशन ही ले रहे हैं या फिर नहीं। Then number 19 it's for background screen caching. So background screen caching applications की जो प्रीवियस स्क्रीन का जो स्नैपशॉट सिस्टम मेमोरी में स्टोर हो सकता है तो वो सेंसिटिव डेटा को लीक कर सकता है। तो हमें ये सारी चीज़ें चेक करनी होती है। सो, टेस्टिंग में इंश्योर करते हैं कि बैकग्राउंड में जाने पर जो सेंसिटिव डेटा क्लियर स्क्रीन में है या फिर नहीं है। सो, हम यहाँ पे जो स्क्रीन कैशिंग है वो यहाँ पे वेरीफाई कर रहे होते हैं फिर से। Then number 20 it's for insecure Firebase database. Now Firebase database application के डेटा को सिक्योर स्टोर्ड करने के लिए यूज में होता है। सो, अगर प्रॉपर रूल्स और परमिशंस नहीं लगाए हुए तो वहां पे अनऑथोराइज्ड एक्सेस और डेटा लीकेज का रिस्क बढ़ सकता है। सो, टेस्टिंग में बेसिकली हम लोग इंश्योर कर रहे होते हैं कि फायरबेस सिक्योरली कॉन्फ़िगर्ड है या नहीं। आप डायरेक्ट अगर आपके पास फायरबेस यूआरएल है तो आप सिंपली स्लैश डॉट जेसन लगा के वहां पे चेक कर सकते हो कि आपके पास परमिशंस है या फिर नहीं है। सो, बहुत बार ऐसा होता है कि अगर आपके पास मिसकॉन्फ़िगर्ड है तो आप सीधा फायरबेस डेटाबेस का एक्सेस ले सकते हैं। Then number 21 it's for Android lock या फिर biometric authentication bypass. So Android lock और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन सिक्योर होने चाहिए क्योंकि अनऑथोराइज्ड एक्सेस को प्रिवेंट किया जा सकता है। सो, टेस्टिंग में ये चेक किया जाता है कि ये फीचर बाईपास तो नहीं हो रहा था। सो बेसिकली बहुत सारी एप्लीकेशंस है जो इन्हीं का फीचर्स ही यूज में लेती है आपके लॉक कोड के या फिर बायोमेट्रिक के। सो, उस चीज़ के कॉन्फ़िगरेशंस को रीचेक किया गया कि लाइक किसी स्पेसिफिक android वर्जन पे उनसे बाईपास कर सकते हैं या फिर नहीं। Then number 22 it's for key check in dynamicanalysis. So dynamicanalysis में एपीआई एंडपॉइंट्स और एप्लीकेशन बिहेवियर का टेस्ट होता है जिसमें सेंसिटिव डेटा लीकेज और जो सर्वर वल्नरेबिलिटीज जैसे रिस्क होती है उन सबको चेक किया जाता है। सो, टेस्टिंग में ये बेसिकली इंश्योर करते हैं कि सेंसिटिव एंडपॉइंट्स और एपीआई कॉल सिक्योर है और डेटा लीक तो नहीं हो रहा। ये सेम वैसे ही हो गया जैसे आप लोग simply web application pen testing करते हैं। सो इस, इस केस में हम लोग पूरी वेब एप्लीकेशन पेन टेस्टिंग की चेकलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। देन कुछ एडिशनल चेक्स हैं हमारे पास, जैसे कि ये इंश्योर करना कि same cryptography keys not like reused across like multiple context, verify sensitive data या फिर ensure the keyboard caching, prevent copy pasting sensitive, like ये सारी चीज़ें आपके डिपेंड uh, करती है कि आपके एप्लीकेशंस किस टाइप की लाइक वर्क करेगी, क्योंकि कई बार एप्लीकेशंस में कॉपी पेस्ट को अलाउ नहीं किया जाता या फिर आपको एक अलर्ट दिया जाता है जैसे कि अगर आपने गूगल पे यूज़ लिया हो, अगर आप वहाँ पे यूपीआई पेस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपके पहले पॉपअप आता है कि do you want to allow the paste the UPI.
सो वहाँ पे आपको अलाउ करना होता है तो ही वो वहाँ पे आपके कॉपी पेस्ट होता है। सो ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की एप्लीकेशन को टेस्ट कर रहे हैं और बिजनेस लॉजिक के बेसिस पे भी आप वल्नरेबिलिटीज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं लाइक इस चेकलिस्ट के अलावा, क्योंकि एप्लीकेशन टू एप्लीकेशन आपके वेरी करती है। बट यस, अगर आप ये चेकलिस्ट फॉलो करते हैं सो आप सारी चीज़ें यहाँ पे चेक कर लेते हैं, स्टैटिक से लेकर डायनेमिक तक, आपने मेमोरी डंप से लेके स्टैटिक एनालिसिस में लॉग से लेके सेंसिटिव डेटा एक्सपोजर से लेकर डायनेमिक एनालिसिस तक हर चीज़ कवर कर ली है। सो, ये वीडियो आई थिंक आपके लिए हेल्पफुल रहेगा during the penetration testing. So अगर आप कुछ स्पेसिफिक एक्सप्लेनेशन चाहते हैं किसी स्पेसिफिक चेकलिस्ट के बारे में, सो प्लीज़ कमेंट डाउन और मुझे बताइए ताकि हम नेक्स्ट वीडियो उस पर कर सकें। सो, आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।